फैक्ट्रीज एक्ट के अकॉर्डिंग Occupier किसे कहा गया? कहा गया कि फैक्ट्रीज एक्ट के जितने भी प्रोविजन हैं उन सारे प्रोविजंस को कंप्लाई कराने की जिम्मेदारी Occupier की, यानी कि Occupier को फैक्ट्रीज एक्ट के मुताबिक हर वो फैसिलिटी जो है वो प्रोवाइड करनी होगी, चाहे वो रामदीन हो, राम खिलावन हो, बंसी, बिरजू, हरिया, कोई भी लेबर क्यों ना हो। कहा गया कि ये Occupier कौन हुए? अगर factory is owned by a company, चाहे वो टाटा की हो चाहे रिलायंस की हो, तो ऐसे केस में कोई एम्प्लॉय कितने भी हाईएस्ट पोजीशन पे क्यों ना हो, सिर्फ और सिर्फ डायरेक्टर को ही रिस्पॉन्सिबल कहा गया और डायरेक्टर को ही कहा गया कि वो Occupier कहलाएंगे। कोई भी और एम्प्लॉय Occupier के कैटेगरी में बिल्कुल ही नहीं आएगा, यानी कि सारे कंप्लायंस प्रोवाइड कराने की जिम्मेदारी डायरेक्टर की हो गई अगर फैक्ट्री कंपनी के द्वारा रन करता है।